इस वीडियो के पूरा वॉच करके देखिएगा, नहीं तो परफेक्ट ये आंवला का रेसिपी नहीं बनेगा। जब तक पूरा वॉच करके देखिएगा ना कौन से ट्रिक कौन से।
हेलो एवरीवन, गुड मॉर्निंग। तो सुहानी की दुनिया में आप लोग का स्वागत है। सुहानी की दुनिया में एक ऐसी रेसिपी बनने जा रही है जो कि विटामिन से भरपूर है। तो चलिए वो क्या चीज़ है चल के देखते हैं वो कैसे बनता है।
तो देखिए आंवला को पहले से मैं धो ली थी, एक फोक के सहायता से इसको होल करेंगे। इतना होल करेंगे कि ये पूरा सॉफ्ट हो जाए, ताकि इसको दबाने से पानी अच्छी तरह से निकल जाए। जानते हैं इसको आंवला में विटामिन सी के सबसे अच्छा स्रोतों में से एक स्रोत माना जाता है, जिसमें विटामिन सी के अलावा vitamin A, vitamin B complex carbohydrate और फाइबर से मौजूद होता है, जिसमें पोटेशियम, कैल्शियम, मैग्नीशियम और आयरन जैसे मिनरल मौजूद होते हैं, जो कि बीमारियों में फ़ायदेमंद होते हैं। देखिए इसी तरह से सारा पानी को निकाल लेना है दबा करके अच्छे से। तो देखिए मैं एक सारा को निकाल लिए थे। देखिए इसका पानी निकल जैसे कितना वाइट हो गया है। लगभग एक कटोरी इसमें पानी निकला है, जो कि पानी फेंकिएगा नहीं, वो बालों में नहीं तब उसको पी सकते भी। बहुत फ़ायदेमंद होती है ये पानी। बाज़ार में भी मिलता है आंवला के जूस। तो देखिए इसी तरह से चूना को लगभग हम आधा चम्मच के करीब चूना लिए थे, उसको पानी में घोल दिए हैं, अच्छे से घुल गया है। अब इसको इसी तरह से डाल देंगे। देखिए, अब इसको आठ घंटे के लिए रेस्ट करने के लिए रख देते हैं। आठ घंटा देखिए हो गया है। अब इसको सारा को इससे निकाल लेंगे। इसी तरह से इसको दबा दबा के अच्छे से पानी निकाल लेना है। देखिए, आंवला इतनी फ़ायदेमंद होती है। इस सीज़न में बहुत मिलती है आंवला, और भी कोई सीज़न में नहीं मिलती है। तो देखिए, सारा को इसी इसी तरह से निकाल लेना है। अब देखिए, निकल के एक भी पानी इसमें नहीं है। अब इसी तरह से इसको और अभी दो तीन पानी से धो लेंगे, जब तक कि इसकी साफ़ पानी ना आने लगे। तो देखिए, मेरा साफ़ पानी आ गया है। अब इसको एक भाप लगाना है, उससे ज़्यादा नहीं लगाना है। तो इसी तरह से ढक करके मैं रख दी हूँ गैस पे। देखिए, एक भाप आ गया है। अब इसमें इसको निकाल लेंगे। एक कढ़ाई चढ़ाएँगे, उसमें जितना आंवला है, अब एक के जी आंवला है तो एक के जी चीनी देना है, आधा के जी आंवला है तो आधा के जी चीनी देना है। तो इसी तरह से इसका माप कर लीजिएगा, जितना आंवला उतना चीनी। तो देखिए, इसको घुलने तक के चीनी को बस एक गिलास उससे पानी डाले हैं, जितना चीनी है। इसमें हम दूध डाल दिए इसलिए कि उसका सारा गंदगी निकल जाए चीनी से, ताकि उसका जो सिरप होगा एकदम साफ हो जाएगा। देखिए, अब सारा गंदगी किसी किनारे लग रहा है, लग रही नहीं, इसका सारा ये जो लग रही है किनारे से, तो उसका शुगर सिरप का ये गंदगी है। तो इसका निकाल लेंगे एक छन्नी के सहायता से या कोई चीज़ से निकाल लेंगे इसको, सारा गंदगी को। देखिए कैसे किनारे लग गया है, देखिए कितना साफ हो गया है अब शुगर सिरप। अब इसमें डाल देंगे सारा आंवला को। इसको इतना पकाना है कि देखिए ट्रांसपेरेंट जब तक ना होवे, जब तक गैस नहीं बंद करिएगा। देखिए आंवला जो है ट्रांसपेरेंट दिखने लगा है और देखिए सॉफ्ट भी लग रहा है।